यहाँ पे जैसे लकवा का पहले था, लकवा जैसे जिसको फालिस मार देती थी, उसके विषय में आप दवा दुआ बगैर दवा के माता की कृपा से सब ठीक हो जाता है।
जी जी। और बुढ़िया माई का लोग दर्शन करने दूर दूर से लोग आते हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। मैं तो कहूँगा आप लोग यहाँ पर ज़रूर आइए माता जी का दर्शन करने, और यह एक दिव्य स्थान है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक न्यू ब्लॉग वीडियो में। कैसे आप सभी लोग? I hope कि आप लोग बढ़िया होंगे। मैं आज आया हूँ हथियाराम मठ, जो कि यह गाजीपुर में काफ़ी फेमस स्थान है और यहाँ पर सबसे आकर्षण का केंद्र है माता जी का, बुढ़िया माता जी का मंदिर, या कहिए वृद्धाम्बिका माता जी का मंदिर, क्योंकि यह काफ़ी प्राचीन मंदिर है। यह मठ लगभग यहाँ की जो परंपरा है 700 साल या 800 साल पुरानी परंपरा है। तो मैं आप लोग को आज बुढ़िया माता जी का दर्शन कराने वाला हूँ और पूरा यहाँ का व्यू दिखाने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं, ब्लॉग को शुरू करते हैं और आप लोग को दर्शन कराते हैं बुढ़िया माता जी का। और भाई आप लोग ये देख सकते हैं सामने ये मेन गेट है, बट ये हमेशा बंद रहता है। तो मैं आप लोग को आगे भी गेट है तो मैं आप लोग को वहाँ से दिख ले चलता हूँ अंदर और आप लोग को माता जी का दर्शन कराऊंगा और पूरा व्यू दिखाऊंगा। और इस साइड में आप लोग देख सकते हैं ये तालाब का निर्माण कार्य चल रहा था, प्रेजेंट टाइम में आप लोग देख सकते हैं बंद है। और चलिए चलते हैं आगे और मैं कुछ जानकारियाँ आप लोग को बता देता हूँ। और यह जो मठ है प्रसिद्ध सिद्ध पीठों में से एक है, ठीक है। यहाँ जो आसीन होने वाले संत होते हैं, संत जी होते हैं, उनको यति सन्यासी कहा जाता है। और भाई आप लोग देख सकते हैं ये यहीं से एंट्री करके हम लोग चलेंगे, माता जी का दर्शन करेंगे। देख सकते हैं काफ़ी बड़ा यहाँ पर गेट बनाया गया है। और भाई यहाँ पर काफ़ी साफ़ सफाई है और देखने में यहाँ का भाई ना बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये मठ में आने के बाद बताते हैं लोग भाई काफ़ी शांति महसूस होती है और बताते हैं लोग कि यहाँ पर आने पर माता जी के दर्शन करने से मात्र यहाँ मनोकामना भी पूर्ण हो जाती है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग ये जो रास्ता है सीधा चला जाएगा, जहाँ पर माता जी का दर्शन करने के लिए गेट बना है वहाँ पर। और ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ का लोहे का बना करके घेरा गया और उसमें फूल भी लगाया गया है, जिससे भाई देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। ये पूरा एरिया देख सकते हैं आप लोग इस साइड में। और इस साइड में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक नए भवन का निर्माण कार्य चल रहा है। भाई क्या बनेगा ये तो मुझे नहीं पता है, देखिए भविष्य में जैसा भी होगा मैं आप लोग को बता दूंगा एक अलग से ब्लॉग बना करके। ये देख सकते हैं पूरा इस साइड में ये देख रहे हैं पूरा फूल लगाया गया भाई, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है भाई। और यहाँ पर गौशाला भी है तो मैं आप लोग गौशाला भी दिखाऊंगा। और इस गद्दी की जो परंपरा है दत्तात्रेय, सुखदेव तथा शंकराचार्य से प्रारंभ हुई थी।
और आप लोग की जानकारी के लिए मैं बता दूं, यहाँ मोहन भागवत जो आरएसएस प्रमुख हैं और बड़े-बड़े नेता भाई यहाँ पर आते रहते हैं माता जी का दर्शन करने, इसलिए इस स्थान के जानते हैं महत्व को आप लोग समझ सकते हैं, कितना फेमस स्थान है, कितना दिव्य स्थान है। तो फ्रेंड्स आप लोग ये देख सकते हैं, ये माता जी के दर्शन करने के जाने के लिए ये आपका मेन गेट है। यहाँ से आप एंट्री करके माता जी का दर्शन कर सकते हैं। मैं आप लोग को दिखाऊंगा। और ये जो देखिए, जो यहाँ के महंत हैं हथियाराम मठ के भवानी नंदन यति जी महाराज का, यहाँ पर देखिए खूब बड़ा से यहाँ पर भाई पोस्टर लगा है। और चलिए चलते हैं, एंट्री करते हैं, फिर आप लोग को माता जी का दर्शन कराते हैं। और यहाँ पर भाई नवरात्र में काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है। बुढ़िया माई को लोग, बुढ़िया माई का दर्शन करने के लिए लोग आते हैं, जिसे वृद्धाम्बिका भी कहते हैं। और ये पूरा परिसर देख सकते हैं आप लोग। ये भाई इस यहाँ पर बहुत शांति है भाई, मठ के अंदर बहुत शांति है। ये पूरा देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये पूरा घेरा गया है क्योंकि यहाँ पर भीड़ काफ़ी ज़्यादा होती है। अभी शाम का टाइम है, नवरात्र में यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। इस टाइम भाई एकदम मंदिर खाली है, बहुत अच्छे से हम लोग ने दर्शन भी किया है माता जी का। चलिए आप लोग को भी दर्शन करा देते हैं। और ये देख सकते हैं पूरा परिसर आप लोग, हथियाराम मठ और बुढ़िया माई का लोग दर्शन करने दूर दूर से लोग आते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये हैं सिद्धिदात्री माता जी, ये देख सकते हैं आप लोग। मैं आप लोग को दिखा देता हूँ और ये आप लोग देख लीजिए और माता जी का दर्शन कर लीजिए। मैं थोड़ा जूम करता हूँ, ये देख सकते हैं आप लोग। और देखिए यहाँ पर आरती का भी टाइम दिया गया है, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। जो भाई आना चाहते हैं, आरती में शामिल होना चाहते हैं, यहाँ पर आकर के आरती में शामिल हो सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग, लिखा गया जय सिद्धिदात्री माता। आरती का समय दिया गया है, मंगला आरती आपका है चार बज के तीस, मतलब साढ़े चार बजे प्रातः में होती है। श्रृंगार आरती आपको आठ बजे सुबह होती है और शयन यात्री आप देख सकते हैं रात्रि में साढ़े सात बजे। और यहाँ पर देखिए नोट में लिखा गया आरती के समय किसी भी प्रकार की पूजा आरती न करें। मंदिर बंद होने के समय दोपहर बारह बजे से दो बजे तक मंदिर बंद रहने के समय मंदिर प्रांगण में न बैठें। किसी भी क्षति के लिए आप स्वयं उत्तरदायी होंगे। आज्ञा से प्रबंधक। ये पूरा यहाँ पर भाई इंस्ट्रक्शन दिया गया है। इस बात को आप लोग, जो भी लोग यहाँ पर आते हैं दर्शन करने माता जी का, पूरी तरह से उसको ध्यान में रखें। चलिए मैं आप लोग को वृद्धाम्बिका माता जी का या कहिए बुढ़िया माता का दर्शन कराते हैं। लोग यहाँ पर बुढ़िया माता के ही नाम से माता जी को ज़्यादा जानते हैं लोग। ये देख सकते हैं आप लोग भाई, ये देखिए, ये है माता जी का स्थान। और ये माता आ, को दुर्गा जी का अवतार ही माना जाता है। ये देख सकते हैं आप लोग। मैं थोड़ा आप लोग को पास से दिखाता हूँ, जूम करता हूँ। ये देख सकते हैं आप लोग। जय माता दी, जय बुढ़िया माता।
और भाई ये देख सकते हैं आप लोग श्री लक्ष्मी नारायण गौशाला, ये पूरा यहाँ पर काफ़ी सारी गैया माता को यहाँ का आ, सेवा किया जाता है भाई। मैं आप लोग चलिए दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं आप लोग। और ये देख सकते हैं आप लोग पूरा बाहर का परिसर भाई। ये देखिए अभी भैया अभी जस्ट आए हैं गाड़ी से, देखिए यहाँ पर दर्शन करने, मतलब यहाँ हर समय आते रहते हैं लोग माता जी का दर्शन करने के लिए। चलिए चलते हैं आप आगे। और भाई मैं आप लोग को बता दूं, इसके पहले मैं एक बार यहाँ पर आया था, लगभग दो तीन साल पहले मैं यहाँ पर वीडियो बनाने की कोशिश किया तो उसमें बाबा मना कर दिए थे, क्योंकि उसमें जो मठ के मठाधीश भवानी नंदन यति जी महाराज नहीं थे, और वो भाई वो बाबा जो थे बोले कि बिना उनके परमिशन के आप वीडियो नहीं बना सकते। और भाई यहाँ पर आने के बाद ना इतना अच्छा लगता है ना, यहाँ पर इतना शांति है माता जी की कृपा से कि मैं आप लोग को बता नहीं सकता। मैं तो कहूँगा आप लोग यहाँ पर ज़रूर आइए माता जी का दर्शन करने, और यह एक दिव्य स्थान है, मैं आप लोग को बता नहीं सकता। यहाँ पर आने के बाद मुझे कितना अच्छा महसूस हो रहा है। यहाँ पर ये भैया है, दुकान की हैं, थोड़ा जानते हैं भैया के बारे में, यहाँ पर हर समय भीड़ होती है या नवरात्र में, थोड़ा बताइए भैया।
यहाँ भैया हमेशा भीड़ रहती है, हमेशा दर्शन करने आते हैं, बहुत दूर दूर के लोग आते हैं दर्शन करने।
हमेशा लोग दर्शन करने आते हैं, जैसे बलिया बता रहे थे अभी आपकी।
हाँ, बलिया से आते हैं और बहुत दूर से आते हैं, आपके कहाँ कहाँ बताऊँ मैं।
अच्छा, ये मंदिर माता जी काफ़ी पुरानी मंदिर है।
बहुत काफ़ी पुराना, सात सौ करीब पुराना अपना मंदिर है ये बुढ़िया माँ का।
अच्छा अच्छा
ये बुढ़िया माई के नाम से प्रसिद्ध है।
अच्छा, वृद्धाम्बिका क्या बता रहे थे लोग?
यहाँ पे जैसे लकवा का पहले था, लकवा जैसे जिसको फालिस मार देती थी, उस, उसके विषय में यहाँ दवा दुआ बगैर दवा के माता की कृपा से सब ठीक हो जाते थे।
जी जी। अच्छा, मात्र दर्शन मात्र से माता जी की कृपा से सही हो जाता है।
हाँ ना, दर्शन दर्शन करते थे तो माँ सही हो जाते थे सब।
अच्छा, अभी भी लोग आते हैं वैसे कि नहीं आते?
और वैसे लोग जिसको जिसको मान लो उस पर आते हैं तो यहाँ से भभूत देते हैं पुजारी जी, तो वो मालिश करने के लिए बस उसके बाद उससे भी ठीक हो जाता है।
अच्छा, पुजारी जी देते हैं बाबू।
उस श्रद्धा से, जो माँ का श्रद्धा से अगर रखता है तो ठीक है।
हाँ हाँ, मतलब श्रद्धा से जो करता है उसका ठीक हो जाता है, बिना श्रद्धा के कुछ होगा नहीं।
माँ माँ का श्रद्धा से जित जो लोग आएंगे उसका तो ठीक ही हो जाता है, हंड्रेड परसेंट समझ लीजिए।
अच्छा अच्छा भैया, ठीक भैया।
इन्हीं इसी से ज़्यादा फेमस है ये
अच्छा, इसीलिए लोग आते हैं यहाँ पर माता जी का दर्शन करने।
माता के दर्शन।
चलिए भैया धन्यवाद। और भाई यहाँ पर एक महाविद्यालय भी आप लोग देख सकते हैं, पूरा ये बिल्डिंग, और यहाँ पर एक बोर्ड भी लगा है, मैं आप लोग को चलिए दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा गया है महंत पवहारी श्री बालकृष्ण यति, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, उसके ऊपर लिखा गया श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। यहाँ पर लिखा गया है कन्या स्नातकोत्तर महाविद्यालय हथियाराम गाजीपुर, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर द्वारा संबंध। ये पूरा आप लोग व्यू देख सकते हैं, ये मेन गेट है इसका, यहाँ से एंट्री करते होंगे लोग जो यहाँ पर पढ़ते हैं। इसके जस्ट बगल में यहाँ पर है पुलिस चौकी, सिद्धपीठ हथियाराम मठ कोतवाली भुड़कुड़ा, जनपद गाजीपुर, उत्तर प्रदेश। अगर भाई जो यहाँ नहीं आए, मैं तो कहूँगा एक बार आइए, माता जी का दर्शन करिए, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और बस यही था पूरा यहाँ का व्यू।
तो फ्रेंड्स ये था पूरा व्यू यहाँ का हथियाराम मठ का। मैंने आप लोग को माता जी का दर्शन भी कराया। I hope कि आप सभी लोग को ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको इस तरह की वीडियो मिलती रहे। तो फ्रेंड्स इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं एक नए ब्लॉग में एक नए प्लेस पर। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय माता दी।